नमस्कार, Apna jamui देख रहे हैं आप। मैं हूं रोहित सिंह और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं राजद की नेत्री व पूर्व विधायक चकाई सावित्री देवी जी। मैम, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
जी।
राजद में पहले एम वाई समीकरण कहा जाता था, अब Tejashwi ji A to Z की पार्टी की बात कर रहे हैं, तो आप एम वाई समीकरण को ज़्यादा बेहतर मानते हैं या जो ये जो ए टू जेड की राजनीति चल रही है इसको बेहतर मानते हैं?
A to Z.
एक बात और आ रही है, उस पर नीतीश कुमार समेत पूरे बिहार ने जातिगत जो जनगणना है उसको कराने की मांग की है। आप जातिगत जनगणना का समर्थन करते हैं या विरोध करते हैं?
जातिगत हम समर्थन करते हैं।
शराबबंदी, शराबबंदी पूर्णतः पुराने तरीके से होनी चाहिए या उसमें कड़ाई होनी चाहिए या थोड़ी ढील होनी चाहिए?
देखिए, शराबबंदी तो माननीय मुख्यमंत्री जी किए हैं, लेकिन कहीं से हुआ नहीं है और उसमें धांधली हो रहा है।
शराबबंदी मतलब अभी फेल है, तो ये क्या पुनः चालू कर देना चाहिए या फिर और कड़ाई से इसका पालन करना चाहिए?
फेल है, एकदम कड़ाई से पालन करना चाहिए।
अब
शराबबंदी पर हम समर्थन देते हैं, शराब बंद हो।
भारत सरकार ने महिलाओं में बच्चियों की जो शादी की उम्र थी 18 से बढ़ाकर अब 21 कर दी है। आप इसका समर्थन करते हैं या विरोध करते हैं?
समर्थन करते हैं। अठारह सौ इक्कीस पहले हम लोग में होता था कि एकदम बच्ची में शादी कर दिया जाता था, जिसके चलते देखिए बहुत बच्ची लोग अभी भी हैं, अभी बहुत कुछ है और ज़्यादातर हमारे समाज में जो कि बच्चे में शादी कर देने से हर एक तरह का बीमारी। तो ये मैं मैं भी चाहती हूँ कि अठारह इक्कीस तक, इक्कीस से ऊपरे माने अब बहुत लड़की लोग कहती हैं हम जब करेंगे तब शादी करेंगे, तो ये मैं समर्थन करती हूँ कि अठारह के बाद ही शादी हो।
महंगाई क्या आपको लग रहा है कि वर्तमान सरकार जो डबल इंजन की सरकार चल रही है, महंगाई को रोक पाने में समर्थ है या असमर्थ है?
असमर्थ है।
10 लाख रोजगार, 15 लाख रोजगार के वादे करके ये सरकार आई थी, लेकिन अब ऐसा देखा जा रहा है कि विपक्ष भी उतना पुरजोर विरोध इन मुद्दों पर ना करके शराब पर या अन्य मुद्दों पर विरोध कर रहा है। क्या विपक्ष को रोजगार के मुद्दे को प्रमुखता से उठाना चाहिए?
एकदम देखिए, रोजगार पर उठाना चाहिए।
और हमारे तेजस्वी जी तो कहिए दिए हैं, यदि मेरी सरकार बनी तो कितना
दस लाख बेरोजगार को सरकारी नौकरी दी।
नौकरी दी जाएगी। अगर बनी तो निश्चिंत है कि उतना दी जाएगी।
जमुई में जिला परिषद का चुनाव हुआ था, अध्यक्ष के पद पर निर्विरोध निर्वाचित हुए थे, आप भी समर्थन कर रहे थे। अब वो निर्दलीय चुनाव लड़ने के भी दौर में ऐसा माना जा रहा है कि वो निर्दलीय चुनाव भी लड़ेंगे, तो क्या ऐसे में आपका समर्थन उनके प्रति रहेगा या राजद के प्रत्याशी के प्रति?
देखिए, हम तो कह दिए हैं कि हमारे दल से महागठबंधन से जो आएँगे उनके पक्ष में हम रहेंगे, चाहे कोई रहे।
एमएलसी चुनाव के दौर में ये कहा जा रहा है कि राजद से अलग अलग प्रत्याशी का नाम आ रहा है। ऐसे में एक प्रत्याशी है अजय सिंह, वो आपसे मिलने भी गए थे। ऐसा उस समय आप आपके घर पर आपने भी कहा था ये राजद के प्रत्याशी हैं संभावित, तो ऐसा क्या है कि आरजेडी से कोई ऑफिशियल प्रत्याशी की घोषणा हुई है या नहीं अभी?
अभी देखिए, हम लोग के जहाँ तक जानकारी है कि अजय सिंह महागठबंधन का प्रत्याशी हैं और महागठबंधन के प्रत्याशी जो भी आएँगे उनको हम लोग मदद कर देंगे।
लगातार दो बार से मुंगेर एमएलसी सीट पर राजद जीतते आ रही है। इस बार जो आपके प्रत्याशी थे उन्होंने पाला बदल लिया है, तो क्या इस बार भी आरजेडी दोबारा जीत पाएगी इस सीट पर?
एकदम जीतेगी,
आप लोगों का पुरजोर समर्थन है।
समर्थन है
क्या सीट ये जो है मुंगेर एमएलसी सीट है एक बार फिर से राजद के ही हाथ में आने वाली है?
जी।
ऐसा आप विधायक रहे हैं, इससे पूर्व आपके पति भी विधायक रहे हैं, इन दौरान में आप लोगों ने क्या कुछ विकास किया है चकाई के लिए?
अभी विकास जो भी हुआ है मेरे स्वर्गीय पति देव जी का है। और इसके बाद इस बार मैं जब विधायक बनी हूँ, मैं इतना मने काम लाई हूँ, संजोगवशी लॉकडाउन से टेंडर नहीं हो पाया, इसके बीच में ये आचार संहिता लग गई। हम सोचे चुनाव जीत रही हूँ और चुनाव हार गई। सबसे अधिक काम हमारे चकाई क्षेत्र में हुआ है, सबसे अधिक।
वर्तमान में राजद
जी।
गठबंधन जो है वो सत्ता में वापस आने का प्रयास कर रही है। मुकेश सहनी हो या मांझी हो, उनका मन सत्ता से डोल रहा है। क्या आपको लगता है कि बीते कुछ दिन में सत्ता में जो खेल हुआ है उससे राजद की वापसी हो सकती है?
अभी उम्मीद तो लग रहा है कि एकदम राजद की वापसी होगी। और हमारे तेजस्वी जी 2025 में एकदम उम्मीद है कि एकदम मुख्यमंत्री बनेंगे बिहार के।
आप एक अच्छे लीडर हैं और काफ़ी गहराई से आप राजनीति को जानते हैं, पुराने नेता रहे हैं। ऐसे में आपने लालू यादव जी का भी दौर देखा होगा और अब आरजेडी नए दौर से गुजर रही है। यहाँ तेजस्वी यादव एक अच्छे नेता बन के उभर रहे हैं। राजद में तेजस्वी दौर और लालू दौर में कंपेयर करने पे कौन सा दौर आपको ज़्यादा बेहतर लग रहा है?
देखिए, लालू जी तो थे, लेकिन अभी वर्तमान में हमारे तेजस्वी जी
आप यहीं बैठे रह गए।
सबसे आगे दौर में हैं।
युवाओं का जो है रुझान अब
युवाओं का युवाओं का रुझान तेजस्वी जी के पक्ष में है। और मैं भी चाहती हूँ कि मैं एक बार अपने से देख लूँ तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री, तबे भगवान हमको ऊपर ले जाए तो कोई चिंता नहीं। मैं एक बार चाहती हूँ कि हम तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री देखें।
तो चलिए, इस वक्त हमारे साथ मौजूद थी चकाई की पूर्व विधायक सावित्री देवी जी, जो राजद की नेत्री रही हैं। शराबबंदी पे सरकार का इनका समर्थन है, लेकिन इनका कहना है कि शराब को और मजबूती से इस पे कानून लाया जाए, बाल विवाह समाप्त हो, एज जो है अठारह से इक्कीस वर्ष के सरकार ने किया है, इसका भी ये समर्थन कर रहे हैं। साथ ही रोजगार की बात पर भी ये कह रहे हैं कि विपक्ष को प्रमुखता से इस मुद्दे को उठाना चाहिए और तेजस्वी जी इस मुद्दे को उठा रहे हैं। इस वक्त हम जमुई के सर्किट हाउस से मौजूद थे, जहां हमारी ये बातचीत हो रही थी। धन्यवाद।